नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने channel Tina tips and tricks में। छोटी मोटी भूख में भी कितना सोच विचार करना पड़ता है, पर अब सोचिए नहीं, इंस्टेंट बनाइए ये पोहा मटर चिवड़ा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। एक कढ़ाई में हम डालेंगे बिल्कुल थोड़ा सा सरसों का तेल, एक छोटी चम्मच के करीब। इसमें हम आधा कटोरी मूंगफली को फ्राई करेंगे। आप डीप फ्राई भी कर सकते हैं, पर हमें हेल्दी ऑप्शन चुनना है, इसलिए हम मूंगफली को थोड़े से ऑयल में ही फ्राई कर लेंगे। मूंगफली जब फ्राई होने लगेगी तो इसमें से चटकने की आवाज़ आने लगेगी। ध्यान रहे, हमें मूंगफली को ज़्यादा नहीं सेकना है। ये ज़्यादा सिक जाएँगी तो इनमें से कड़वा और जला जला सा फ्लेवर आने लगेगा। इसीलिए इन्हें स्लो टू मीडियम गैस पर बस चटकने की आवाज़ आने तक ही फ्राई करें और निकाल लें। मूंगफली को तो हमने निकाल लिया है। अब बचे हुए ऑयल में ही राई को डालकर चटकने दें और डालें दो हरी मिर्च स्लाइस की हुई और कुछ कड़ी पत्ते। हल्का सा चलाएँ, थोड़ा सा डालें हल्दी पाउडर। फिर इसमें दो कटोरी पोहा डालकर मिक्स कर दें। पोहे को पहले अच्छे से छान लें, जिससे जो बारीक बारीक चूरा आता है वो निकल जाए। बस अब चम्मच को कंटिन्यू चलाते हुए पोहे को क्रिस्पी कर लें। ये सारे काम आप स्लो टू मीडियम फ्लेम पर ही करें। जब पोहा इस तरह से क्रिस्पी हो जाए और क्रश करने पर इस तरह से चूरा होने लगे, तब इस स्टेज पर ऐड करें नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रखें। मिक्स करें और पोहे को कढ़ाई से निकाल लें। उसी कढ़ाई में वापस से हम डालेंगे एक चम्मच तेल। गरम करें और डालें आधा चम्मच राई और जीरा और साथ ही डालें स्लाइस की हुई प्याज। प्याज की क्वांटिटी आप अपने अकॉर्डिंग रखें। अगर आप ज़्यादा खाना पसंद करते हैं तो ज़्यादा डालें और कम खाना पसंद करते हैं तो कम डालें, पर डालें ज़रूर। प्याज को हमें ज़्यादा नहीं पकाना है। प्याज में हल्का सा मिठास रहना चाहिए। जब प्याज सॉफ्ट हो जाए तब इसमें एक बारीक कटी हरी मिर्च डाल लें। अगर आप तीखा खाना पसंद नहीं करते हैं तो ना डालें।
एक कटोरी डालें मटर। मटर की क्वांटिटी अच्छी खासी रखें। थोड़ा सा हल्दी पाउडर, चौथाई चम्मच नमक और थोड़ी सी लाल मिर्च। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लें और एक चम्मच के करीब नींबू का रस डालें और ढककर पकाएँ। मटर पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लेते हैं। जब मटर सॉफ्ट हो जाएँ और कढ़ाई का सारा मॉइस्चर ख़त्म हो जाए, तब इसमें ऐड करें पोहा और मूंगफली। पोहा और मूंगफली मिक्स करने से पहले गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर दें। बढ़िया से सभी चीज़ों को मिक्स करें और गर्मा-गर्म पोहा मटर चिवड़ा सर्व करें। कढ़ाई को कवर नहीं करें, जिससे पोहे का क्रंच बना रहे। इन्हें स्टोर नहीं करना है। गर्मा-गर्म बनाइए और खाइए। चाय के साथ या फिर नाश्ते के लिए ये बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है, जो आपको ज़रूर से ट्राई करना चाहिए। बच्चों की उछल कूद के बीच और चलती फिरती भूख में ये बहुत ही काम आएगा। तो बताइए, आपको आज का ये वीडियो कैसा लगा? अगर पसंद आया हो तो लाइक करें, कमेंट करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में।